क्या आपकी आईब्रोस बारीक हैं? हलकी है, री ग्रोथ नहीं करती, ग्रोथ रुकी हुई है, लाइट ब्राउन है और अगर आप चाहते हैं कि आपकी आईब्रोस भी लंबी, घनी और स्या हों तो आप बिल्कुल ठीक वीडियो पर आए हैं अगर आजकर आप नोटिस करें तो लड़कियों में आईब्रोस बहुत हलकी होती हैं, बालों की ग्रोथ ही नहीं होती तो जिसकी वज़ा से बहुत कंप्लेक्शन होता है और बार बार आईब्रोस को कंट्रोर करना पड़ता है आईब्रो के बालों की रीग्रोथ ना होने की कई वजुआत हो सकती हैं जैसे के खुराक, जैनेटिक या किसी बिमारी की वज़ा से तो इस वीडियो के बाद आप अपनी आईब्रो रीग्रोथ कर सकते हैं सिर्फ साथ दिन के अंदर बहुत ही ईजी जैल है, सिर्फ दो इंग्रीडियन्ट है और लगाना भी बहुत ही असान है इस जैल की इस्तमाल से आपकी आईब्रो रीग्रोथ करेंगी, लंबी, घनी और शाइनी होंगी तो चलिए देखते हैं इस जैल को कैसे त्यार किया जाता है हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी वीडियो को लाइक और शेर जरूर कर दीजिएगा ताकि मेरे दिल को तसलिए हो जाए आपको मेरी वीडियो और मेरी मेहनत पसंद आ रही है सबसे पहले हमें चाहिए एक प्यास, प्यास का छिलका उतार लीजिए चिलका उतारने के बाद आप प्यास को इस तरह से ग्रेट कर लीजिए बारीक पीसिस करके अगर आप इसे ग्राइंड करना चाहें तो आप वो भी कर सकते हैं ये प्यास हमारा ग्रेट हो चुका है अब हमें चाहिए इसका पानी जिसके लिए हमीसे मर्मल के कपड़े से छान लेंगे और इस तरह से आपने प्यास का पानी निकाल लेना है तो ये हमारा प्यास का पानी हो गया नेक्स्ट हमें चाहिए कैस्टरॉयल, दो वाईटामन ए के कैपसूल्स और जल बनाने के लिए हमें चाहिए एक खाली कंटेनर या कोई डबी आपके पास मुझूद है तो आप वो ले सकते हैं सबसे पहले एड़ कर दीजिए एक चमच प्यास का पानी एक चमच कैस्टरोयल दो वाइटमिन ए के कैपसूल स्क्यूइस कर दीजिए तीनों इंग्रिडियन्ट को ब्रश या किसी स्टिक्स की मदद से मिक्स कर लीजिए रात को सोने से पहले ये जेल आपने आईब्रोस पर अपलाए करना है कुछ इस तरह से आप ये अप्लिकेशन स्टिक की मदद से भी कर सकते हैं आप स्पूली या ब्रश की मदद से भी कर सकते हैं या सबसे बहतरीन है आप अपनी फिंगर टीप की मदद से यानि कि उंगली से आप ये जेल लगाएं अपनी आईब्रोस पर हलका सा मसाज करें और सो जाएं तो जनाब ये तयार जेल आप एक हफ़ते के लिए फ्रिज में सेफ भी कर सकते हैं बालों की री ग्रोथ चाहिए सर के बाल हो या आईब्रोस के टाइम तो लगता है अगर आप साथ दिन रेगुलर यूज करते हैं ना तो इन्शाला आपको 100% रिजल्स मिलेंगे ये मेरी गैरंटी है खवातीन के इलावा मद हजरात के लिए भी काफी एफेक्टिव है जैसा कि जिनकी दाड़ी के बाल नहीं होते ही री ग्रोथ नहीं करते ही या पैचिस वगारा होते हैं तो अगर आप ये उस जगां पे जैल लगाएं डेली तो इन्शाला चन्द दिनों में ही आपकी दाड़ी जो है वो री ग्रोथ करेगी 100% फाइदमन है उम्मीद करती हूं हमेशा की तरह आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी तो वीडियो को शेयर और लाइक करना मत भूलिएगा मेरे चैनल को डड़ बटन दबा का सब्सक्राइब कीजियेगा और बेल के आईकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो मिलती रहें तो मैं मीमिलूगे आपसे अपनी नेक्स वीडियो में तब ते के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दौाओं में याद रखिएगा, अल्ला ने के बान